नमस्कार दोस्तों, पहाड़ीआयुर्वेदिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं फिर एक बार आप लोगों के सामने इमली के पत्तों के फायदे लेकर हाजिर हुआ हूँ। यूँ तो आप सभी लोग इमली के पेड़ को देखे हुए हैं, काफ़ी लंबा ऊंचा पेड़ होता है, इसके पत्तों को भी आप देखे होंगे। एक बार फिर से देख लीजिए, पहचान लीजिए, जो लोग ना देखे वो देख ले। तो आओ चलो दोस्तों, आज मैं इमली के पत्तों के फायदे के बारे में बताता हूँ कि यह इमली का पत्ता हमारे शरीर के लिए कितना फायदेमंद है। दोस्तों, अगर किसी को भूख न लगता हो तो आप इमली के पत्ते को पीसकर पत्थर के सिल में थोड़ा सा काला नमक डालकर सुबह शाम दोपहर तीन टाइम करीबन 20-20 ग्राम तक सेवन करते हैं तो आपका भूख खुलने लगेगा, खाना खूब पचेगा, हजम होगा और अपचन का बीमारी भी दूर होगा और पेट के अंदर होने वाले एसिडिटी गैस भी दूर होंगे। इतना फायदेमंद होता है दोस्तों इमली के पत्तों की चटनी। दोस्तों, इमली के पत्ते का फायदा इतना ही नहीं है, और भी इसके फायदे हैं, मैं बताता हूँ, आप सुनते जाइए। अगर किसी को सांस का बीमारी है, दमा है, दम फूलता है, तो इमली के पत्तों को आप चलनी में रखकर आग में जलाकर इसका राख बना लीजिए और उस राख को किसी डब्बे में बंद करके रख लीजिए और रोज रात को करीबन एक चम्मच राख इमली का और एक चम्मच शहद यानी हनी, असली हनी, दोनों को मिलाकर जबान पे रखकर धीरे धीरे चूसते हुए सो जाइए। रात भर पानी मत पीजिए, सुबह पानी पीजिए, यानी आठ घंटा तक पानी से परहेज कीजिए। तो पाँच छः बार यह नुस्खा आजमाएंगे तो आपका दमा रोग बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इतना फायदेमंद होता है दोस्तों यह इमली का पत्ता दमा रोग के लिए। दोस्तों, अगर किसी को दवा का रिएक्शन हो गया है, साइड इफेक्ट हो गया है, जिसके वजह से उलझन सा लगता है, मन घबराता है, घबराहट बेचैनी होता है, तो आप घबराइए नहीं। इमली के पत्ता को तोड़कर करीबन 20 एम एल तक इसका रस निकालकर आप पी लीजिए, आपको घबराहट बेचैनी सब दूर हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों इमली का पत्ता हर एक दवाओं के असर को रद्द कर देता है, इतना क्षमता है इसके अंदर। दोस्तों, इस इमली के पत्ता से आप भांग, गांजा, चरस, अफीम का नशा उतार सकते हैं, शराब का नशा उतार सकते हैं। अगर किसी ने अधिक मादक पदार्थ सेवन कर लिया है तो उस मादक पदार्थ के असर को नष्ट करने के लिए आप करीबन 50 एम एल तक इमली का पत्ता रोगी को पिला दीजिए, यानी जिसे नशा है उसे पिला दीजिए, उसका नशा तुरंत धीरे धीरे उतर जाएगा 10 मिनट के अंदर। इतना फायदेमंद होता है दोस्तों इमली का पत्ता। दोस्तों, कहीं हाथ पैर में चोट लग गया हो, मोच आ गया है, तो आप इमली के पत्ता को पीसकर चटनी बनाकर आग में गरमाकर और सेंधा नमक मिलाकर उस चोट मोच के ऊपर रखकर, यानी उस स्थान पर रखकर बांध दीजिए, चोट मोच में आराम मिलेगा, दर्द सूजन उतर जाएगा। इतना फायदेमंद होता है यह इमली का पत्ता।
तो दोस्तों, इस तरह से इमली का पत्ता किसी आयुर्वेदिक औषधि से कम नहीं है। इसके भी फायदे बहुत सारे हैं, उनमें से मैं कुछ ही फायदे आपको बताया हूँ। तो चलो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी हम यही समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी लाभदायक हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, पहाड़ीआयुर्वेदिक।